सिर्फ एक चमच पानी के साथ उबाल कर पीलो, सरीर के सभी तरह का दर्द बेलकुल गायब हो जाएगा, नसों में कमजूरी, नसों में सूज़, दर्द, चक्कराना और नसों में ब्लोकेज की समस्या का, इससे कारगर कोई इलाज नहीं होता, हर दर्द के लिए ये एक नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे चमतकारी नुस्खे को बना कर दिखाएंगे, दोस्तों जो आपके सरीर के हर परकार के दर्द का इलाज कर सकता है, दोस्तों इसका प्रयोग करके नसों की कमजूरी पूरी त्रहें से ठीक हो आपके सरीर का खून गाड़ा है, तो ये नुस्खा आपके सरीर के खून को पतला करने का काम करेगा, और सिर्फ आपके सरीर के खून को पतला ही नहीं करेगा, बल्कि आपके पूरे सरीर के खून को साफ करने का काम भी करेगा, और दोस्तों यदि आपके सरीर का खून पतल और यदि नसों की blockage है तो वो खुल जाएगी आपका खून में cholesterol की समस्या नहीं होगी और यदि आपको cholesterol नहीं है तब आपको heart blockage और heart attack जैसे समस्यां का भी सामना नहीं करना पड़ेगा यनि आप दिल की बीमारियों से बचे रहेंगे दोस्तो यदि आपको घुटनों का दर है दोस्तो ये नुस्खा हर परकार के दर्द को चाट जाएगा और आपके सरीर को बिलकुल निरोगी बना देगा आपके सरीर की immune power को बढ़ा देगा और दोस्तो इस नुस्खे को बनाने के लिए अगर मैं बात करूं कितना खर्चाएगा तो सिरफ दो रुपे में ये नु इसका सेवन करना है और दोस्तो साथ दिन में ही आपके दर्द से आपको छुपकारा दिला देगा आपकी समस्याओं का समाधान करना सुरू कर देगा इतना चमतकारी है नुस्खा और दोस्तो इस नुस्खे के लिए जो आपको आवसक समगरी चाहिए वह चाहिए पहला दा करती हैं दर्द का इलाज करती है सरदी खासी का कारकर इलाज है दाल्चनी मसालों की रानी है और इसके फाइदे तो बहुत अधिक हैं और यदि किसी भी नुस्खे के साथ दाल्ची ने मिल जाए तो इस नुस्खे की पावर को भी 100 गुना तक बढ़ा देती हैं बड़ी लाइची दोस्तो बड़ी लाइची आपने मसालों के रोब में आपके घर में जरूर होगी इसके फाइदे हैं तभी ये आग की रिसोई में हैं दोस्तो तब आप समझ सकते हैं इन तीनों सामगरियों के फाइदे हैं जानते हैं कि इनका प्रयोग आपने करना कैसे हैं दोस्तो आपने क्या करना है 50 ग्राम दालचिनी 50 ग्राम बड़ी लाइची और 50 ग्राम लोंग लेकर इनको कूट पिसकर इनका पावडर बना लीजी जैसे कि ये मैंने बना लिया इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजी दोस्तो ये हो गया आपका नूस्खा रेड़ी अब आपने क्या करना है सुबह जब आप उठें तब आपने इसकी चाय बनानी है चाय बनाने के लिए आपने दोस्तो एक गिलास पानी आप पर उबलने के लिए रखना है और इन तीनों जो सामगरी थी इनका जो मिक्सर का ये पावडर है इसका आपने एक चमचिस में डाल देना है और इस पानी को आपने तब तक उबालना है जब तक ये पानी उबल उबल कर आदा नह रह जाए यानि एक गिलास पने लिया था और वो एक कप नह रह जाए और जब यह एक कप रह जाए तो दोस्तो आपने इस चाय का सेवन करना है और इसका सेवन करना है आपने हरो सुबह खाली पेट यने की दिन में एक बार और सुबह खाली पेट आपने इसको प्या और सुबह खाली पेट सेही यह आपकी बीमारीों का समधान करना शुरू करतेगी आपके हर परकार के दर्द को चाट जाएगी नसों की कमजोरी को बेलकुल जड़ से खतम करतेगी खून की समस्याओं के लिए कारगर है वैसे इसके फाइद तो और भी बहुत सारी हैं दोस्तों पर अगर हम सभी फाइदों के बारे में बताएंगे तो वीडियो बहुत अधिक लंबी हो जाएगी तो इससे बहतर ये है कि आप इस नुस्खे को अजमाईए और इसके फाइद के कारगर जैट कैसा है दोस्तों यदि आप इस वीडियो को सेर करेंगे तो सेर करने से ये फाइदा होगा कि जिन मेरे भाईयों की इस वीडियो की जरूरत है यानि जो किसी भी परकार के दर्द का सामना करें नसों की ब्लोकेज के समस्या है तो उनको ये वीडियो मिल आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बैल का इकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सबी आने वाले वडियों की नोटिकेशन आते रहे धन्यवाँ दोस्तों